मेरा भोला है भंडारी, करे नंदी की सवारी, शंभुनाथ रे।
दर्शकों नमस्कार, मैं हूं निशांत भाई, आप मुझे देख रहे हैं MNS NEWS पर। हम इस वक्त मध्य प्रदेश की जो राजधानी है भोपाल, इस जगह मौजूद है। भोपाल शहर या ये भोपाल राजधानी यह झीलों की नगरी के नाम से भी मशहूर है। हम इस जगह लोकसभा चुनाव को देखते हुए इस जगह आए हुए हैं। लोकसभा चुनाव की जो राजनीति है वो इस बार मतदाताओं के बीच में केवल और केवल जातीयता सांप्रदायिकता पर उतर आ चुकी है और इसी का जायजा लेने के लिए हम भोपाल शहर पहुंचे थे, जहां हमने देखा है कि जैसा मैं दर्शकों को बता दूं, ना ही मैं मोदी समर्थक हूं और ना ही मैं किसी पक्ष का समर्थन करता हूं। मैं केवल जनता के विचारों को उनके सामने प्रकट करने का प्रयास करता हूं और ये मेरा जो बाल प्रयास होता है ये केवल जनता के बीच में जाकर उनकी ही जुबानी मैं उसे प्रकट करवाता हूं। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी और दूसरी तरफ कांग्रेस, यह दो पार्टियों ने देश में जिस तरीके से इस लोकसभा चुनाव की रणनीति को अपनाया है, जिसमें हमारे जो सीपे सालार या चौकीदार हैं वो देश में यही बात को लेकर प्रचार कर रहे हैं कि उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक किया है, उन्होंने इस देश में बड़े-बड़े अंतरिक्ष में जाकर एक उन्होंने सैटेलाइट को मार गिराया है। ये ऐसे कई चुनावी मुद्दों को बनाकर वो जनता के बीच में जाकर वोट मांग रहे हैं। और दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी के जो अध्यक्ष है, जो राहुल गांधी है, वो केवल जनता के बीच में जाकर जनता को, गरीब किसानों को लुभावने वादे देकर उनसे वोट मांगने का प्रयास कर रहे हैं। इस देश में दोनों ही पार्टियां आमने सामने हैं, लेकिन देखा जाए तो वैसे तो इस बार बहुमत की सरकार किसी को भी नहीं आने वाली है, क्योंकि अभी हमारा जो देश भर में हमारी न्यूज़ एजेंसी ने जो सर्वे किया है उसमें यह साफ तौर पर जाहिर हो चुका है कि इस देश में जो आने वाले 2019 में जो अभी सरकार बनेगी वो केवल मिलीजुली सरकार होगी, बहुमत की सरकार नहीं बनने वाली है। आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस को चुनावी दौर में इतने जुमले देने पड़ रहे हैं? क्या वजह है? जनता क्या इनके जुमलों को समझ नहीं पाती? एक तरफ जुमला पिछली सरकार में, मोदी सरकार का जब चुनाव था 2014 में, इन्होंने कहा था कि हर किसी के खाते में काला धन आएगा तो हर किसी के खाते में 15 लाख रुपए की रकम जमा होगी। लेकिन जब यह धीरे-धीरे जब उनसे पूछा गया यह सवाल कि कब हमारे खातों में 15 लाख रुपए आएंगे, तो इसी पार्टी के, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अमित शाह, इन्होंने खुले रूप में पत्रकारों के सामने कहा था कि यह केवल एक चुनावी जुमला था।
इसी पार्टी के जो कद्दावर नेता कहलाए जाते हैं, जो इस पार्टी में नितिन गडकरी जो है वो परिवहन मंत्री के तौर पर इस भारत देश में कार्यकाल को संभालते हैं, उन्होंने भी कहा था कि हम तो चुनाव में इतने झूठ बोल रहे थे कि लोग उन्हें सच मान रहे थे और चुनाव में ये झूठे वादे करना बहुत ज़रूरी होता है। यह हम नहीं कह रहे हैं, उस वक्त नितिन गडकरी जी ने ये उन्होंने कहा था। ठीक वैसे ही राहुल गांधी ने अभी कहा है कि हर किसी के खातों में बहत्तर हजार रुपये, बहत्तर हजार रुपये की रकम उसके खाते में जमा होगी। लेकिन देश के कई इंसान, कई नागरिक ऐसे हैं जो जानना चाहते हैं कि ये बहत्तर हजार रुपये उनके खातों में कैसे आएंगे। आखिर ये पैसा भारत सरकार या कांग्रेस की सरकार अगर बनती है तो ये बहत्तर हजार कैसे उनके खातों में आएंगे। वैसे भी भारत देश यहाँ जुमलेबाजी से कई ज़्यादा त्रस्त है। जैसा कि देखा जाए, अगर यह देश मजबूत तौर पर, अगर इसका सीमा जो है, सुरक्षा बल है, अगर यह मजबूत होता तो मुझे नहीं लगता कि 300 किलो आरडीएक्स हमारे देश में आता है और 42 जवान उसमें शहीद हो जाते हैं। लेकिन अगर हमारे देश में देखा जाए तो जुमलों के अलावा और कुछ नहीं इस आम जनता को मिल पाता है। जैसा कि देखा जाए कि जुमलेबाजों ने जुमलेबाजी कर दी है और देश में अराजकता फैला चुके हैं। जैसे कि आज हम लोग जिस तरीके से चुनाव के लिए, चुनाव के लोगों के विचार जानने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं, उसमें तो यही साफ तौर पर नज़र आया हुआ है कि केवल इस देश में जुमलेबाजी हो रही है। फिलहाल वक्त हो चला है हमारे चैनल पर ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS LIVE के साथ।
मेरा भोला है भंडारी, करे नंदी की सवारी, शंभुनाथ रे। ओ शंकर।